Hey guys, this is Triti, आज हम लोगों discuss करने वाले हैं 5 माई के गरनट अफ्यार, आज जो भी important questions होंगे, उसको हम लोगों इस वीडियो में cover करेंगे सुरू करने से पहले मैं चाहूंगे कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें साथ ही साथ अगर आपको इस वीडियो की पीडियो चाहिए, तो आप examtrends.net वेबसाइट से पीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं और easily revision कर सकते हैं इसके अलाब अगर आप किसी भी competitive exam की तयारी करते हैं तो इन सभी विसेओ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और playlist में फ्री वीडियो क्लासेज देख सकते हैं तो आईए सुरू करते हैं topic को देखते हमारा आज का पहला question क्या है पहला question हमारा की हाल ही में किस देख ने 45 दिवसी Mount Everest cleaning campaign launch किया है In short अगर हम लोग बात करें तो Mount Everest को साफ करने के लिए एक campaign launch किया गया है जो कि 45 days का होगा हमसे पूछा जा रहा है कि या किस देख ने launch किया है तो अगर आप guess करेंगे तो सब के मन में तुरंत आयेगा कि नेपाल और बिल्कुल सही भी है क्योंकि अभी मैंने कुछ टाइम पहले आपको पढ़ाया था कि नेपाल ने Mount Everest के उचाई को दुबारा नापने के लिए एक team भेजाया है इस वज़े से इसको भेजा गया था इस मिसन को अब अगर हम लोग बात करें इस question की तो ऐसा नहीं कि एक ही line में या सिमट करा जाएगा इसमें बहुत से चीज़े आपको पढ़ना है इसका उद्देश ये क्या है इसका उद्देश है Mount Everest पर फैले कचरे को साफ करना क्यूंकि आपको पता है कि जो भी परवता रोही वहाँ पे जाते हैं तो वहाँ पे बहुत सी चीज़े होती है लाइक हो गया वहाँ पे बेर की बॉटल हो गया या और भी जो चीज़े हैं उनको वहाँ पे छोड़ दिया जाता है प्लास्टिक हो गया जिस वज़े से Mount Everest बहुत ही जाजा प्रदूसित हो रहा था इसी प्रदूसर को कम करने के लिए Mount Everest पे भेजा जा रहा है एक 45 दिवसी मिसन को लांच किया जा रहा है अब इसकी सुरुवात कहां से हुई है इसकी सुरुवात की जा रही है सोलू खुम्बु जिला नाम याद रखेगा क्या है सोलू खुम्बु जिला मे भी question पूछ ले आप से वैसे तू नेपाली पूछेगा यहां का जो खुम्बु पास हंगम ग्रामीर नगर पालिका है इनके द्वारा इस मेशन को लॉंच किया गया है इनका उद्देश यह है कि हम माउंट एवरेश टे 10,000 किलो कचरा वापस लाएंगे और 5 जून को क्या है 5 जून को 5 जून को मना जाता है विश्व परियावरण दिवस 5 जून को जो कचरे है इनका प्रदर्शन किया जाएगा नेपाल की कैटल काटमांडू में और माउंट एवरेश पर जो कचरा है ज्यादा कचरा होने के कारड़ इसे क्या का जा रहा है विश्व का सबसे उचा कूड़ेदान क्या है माउंट एवरेश या भी याद रखेगा अगर माउंट एवरेश की उचाई की बात करें तो आठ आठ चार आठ है और इसको चड़ने वाली पहली दिव्यांग महिला कौन है अरुनिमा सिन्हा चले अगले क्यूशिन की बात करते है नेक्स हमारा की हाल ही में किस स्टॉक एक्स्चेंज के साथ मिल करके जी एस्टी जागरूपता कारेकरम लांच किया गया है तो क्या है ये जी एस्टी जागरूपता कारेकरम देखे जी एस्टी के बारे में लोगों को जागरूप करना क्योंकि बहुत सो लोगों के मन में वहम होता है कि GST बहुत खराब चीज है, हमें GST फाइल नहीं करना चाहिए, GST एक्चुली में होता क्या है, जो फाइल भी करना चाहते हैं, तो इस तरह का एक जागरूपता मिसन चलाए गया है, Bombay Stock Exchange के दोरा, किसके दोरा, Bombay Stock Exchange, या भार करें, तो यह एशिया का सबसे बड़ा Stock Exchange है, इसकी एसापना होई थी, बानबे में होई थी, चीक है, याद रखेगा, अब बात आती है, कि यह किस प्रकार का जागरूपता कारिकराम है, तो इसमें एक कोर्स लाँच किया गया है, जिसके लिए 12 हमी पास होना जरूरी है, चीक, और इस कोर्स को चलाया जागा, जैनवरी से लेकर के जुलाई तर, ओके, इसके अलाब अगर हम लोग जिएश्टी की बात करें, तो जिएश्टी लागू हुआ है, एक जुलाई 2017 को, और यह भी पूछा जाता है, कि भारत में जो जिएश्टी मॉडल फॉलो होता है, वो किस देश से समन्द रखता है, तो वह समन्द रखता है कहां से, यह रखता है, कैनडाई मॉडल पर याद आ रही था है, यह जिएश्टी, चीक, याद रखेगा, चलिए, अगले क्विश्चन की बात करते हैं, किस देश ने एक सहर में 24 घंटे सरवाधिक जंडा फैरान कितने घंटे फैराय गया था, तो करीब 26,852, कितने घंटे है, 26,852 घंडे एक साथ फैराय गया है, इसके पहले या खिताब किस के पास था, तो New York के पास था, fossils फैराय की बना गया था, और उसको ब्रेक किया किसने बेरूत ने, इसको किस के दोरा सनरच्छर प्रदान किया अग्ला question है हमारा कि अंतर राष्ट्री स्रमिक दिवस कम मनाआ जता है important question है अंतर राष्ट्री स्रमिक दिवस देखे मनाआ जता है 1 माई को और इस बार इसकी theme रखे गई थी सब के लिए स्थाई, पैंसन, समाजीक पार्टनर्स की भूमिका इसमें जो अंतर राश्ट्री स्रमसंग है उनको बढ़ावा देने के लिए इस प्रकार का दिवस मनाया जाता है नेक्स है हमारा कि सिप्री के अनुसार ये देखे काफी important question है सिप्री के अनुसार किस देश का सन ने खर्च सबसे अधिक है ये most important question है अगर हम लोग बात करें तो UPSC main से लेकर के PCS तक में ये बहुत ही important question है क्योंकि आपको पता है कि जो भी देश है आप सभी क्या है कि धीरे धीरे तेजी से develop होते जा रहे है और development के साथ साथ लोग क्या अपनी sandwich हमता को बढ़ा रहे है इस वज़े से हम लोग guess कर सकते कि ये question exam point of view से कितना important है तो फिलाल इसमें जो number one पे है वो है America number one पे कौन है number one पे है America थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं देखिए सिप्री एक वैस्विक थिंग टंक है क्या है सिप्री एक वैस्विक थिंग टंक है जिसका नाम है Stockholm International Peace Research Institute क्या है अगर हम लोग सिप्री इस तरह लिखा गया है तो इसमें क्या है Stockholm International Peace Research Institute इन्होंने यह पूरा डेटा निकाला और इसमें बताया कि अमेरिका जो अपना सैन खर्च है वो सबसे ज़्यादा करता है करीब अगर हम लोग बात करें तो अमेरिका 649 डालर का सैन खर्च करता है अरब डालर का यह भी यह रखेगा अगर हम लोग बात करें कि वैस्विक सैन वै में बृद्धी कितनी हुई है तो 2.6% की बृद्धी हुई है इसके नाव कुल सैन खर्च है 1822 डालर भारत कौन से स्थान पे यह भी इंपोर्टेंट है तो भारत चौथे नंबर पे है नंबर वन पे अमेरिका है नंबर दो पे है हमारा चाइना जो की करीब 2500 और डालर खर्च करता है और इसके लावा भारत है चौथे नंबर पे तो याद रखेगा इंपोर्टेंट क्वेस्चन है सैन खर्च थी Stockholm International Peace Research Institute के दोरा यह दिया जाता है अगर हम लोग बात करें 2017 यह डेटा देखे हर साल आता है 2017 में भारत पांचवे अस्थान पे था और 2018 में भारत हो गया है चौथे अस्थान पे बात आती तीसरे अस्थान पे कौन है तो यह भी जान लेजे सौधी अरब है तीसरे अस्थान पे और पांचवे अस्थान पे है फ्रांस इन्होंने क्या किया है जो वेस्ट्विक अस्थर पर कुल सैने खर्च की बात करें तो 100% हो जाएगा जो यह हमारी इस नंबर वन के पांच देश हैं यह अकेले 60% खर्च करते हैं कितना करते हैं अकेले 60% यहीं खर्च करते हैं तो याद रखेगा इस को जीतने वाला है बर्सिलोनः फुटबॉल टिम उन्होंने क्या किया कि जो हरा करके जीता है इस्पेन में इसको सुरू किया गया था 1929 में कब सुरू किया गया था इस्पेन में 1929 में ला लीगा 2019 को सुरू किया गया था जिसमें दो क्वेस्चन और इंपोर्टेंट है कि सरवाधी गोल किस ने किया तो लियोनेल मैसी ने किया सरवाधी गोल कुल 477 बार और इसके लामा अगर सरवादी खिताब किसके पास है तो Real Madrid के पास है 33 बार जीता है याद रखेगा ला लीगा किसने जीता है बर्सिलोना फुटबॉल क्लब ने अगला क्वेशन हमारा कि हाल ही में भारत और फ्रांस के बीच किस अस्थान पर वरुड 19.1 युद अब्यास शुरू हुआ है या शुरू हुआ है गोवा में वरुड एक नौशनिक अब्यास है जो की एक मई से लेकर के दस मई तक चलेगा और इसके अलामा भारत और फ्रांस है हमारे कई क्वेशन इंपोर्टेंट बन सकते हैं जैसे भारत जो है या भारत के जो वैग्यानिक हैं मिशन गगन यान के लिए उनको प्रसिछड देगा साथी साथ सूपर कंप्यूटिंग मिशन के ताथ जो 70 प्लस कंप्यूटर हमने बनाने का जो एक साजा किया वो भी किसके साथ किया है फ्रांस के साथ तो याद रखेगा अगला हमारा कि मेरी लिवोन क्रिकेट क्लब के पहले गयर ब्रेडिस अध्यच कौन होंगे या अध्यच होंगे कुमार संगकारा या अपना पद कब से समालेंगे तो एक अक्टूबर 2019 से अपना पद समालेंगे जिसकी सुरुवात हुई थी 1787 में मेरी लिवोन क्रिकेट क्लब की सुरुवात का वोई थी 1787 में तो यह थी हमारे आज की important question अब जो हमारे कल के important question होंगे हम लोग उसका फटा फट रिविजन कर लेते हैं तो कल का हमारा पहला question था कि हडपा कालीन सबसे पुराना कबरिस्तान कहां पर मिले सबसे बड़ा कबर प्रदेश के सनौली में मिला है फिर था हमारा की 25 चिकस्ता दिवस कब मनाया जाता है तो 28 सप्रेल को मनाया जाता है 25 चिकस्ता दिवस करोप में नेक्सा हमारा की सीमा पार होने वाली कर चोरी को रोकने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझाता किया तो भारत ने अमेरि लिपी को पढ़ने के लिए OCR सिस्टम विक्सित किया IIT मदरास ने इसके पहले मैंने आपको बताया है कि IIT मदरास ने भारत का पहला श्वदेशी विक्सित माइक्रो प्रोसेसर बनाया है जिसका नाम है सक्ती यह 2018 जनवरी में आपको बताया गया था और काफी important question है हमारे exam point of view से नेक्स हमारा कि विश्व कारे अस्तल स्वास्त वा सुरच्छा दिवस कब बनाया जाता है तो 28 अप्रेल को उसके लावा था हमारा कि footballer writers association द्वारा किसी 2019 का footballer of the year नामित किया गया तो रहीम इश्टर्लिंग को footballer of the year नामित किया गया नेक्स हमारा कि भारती वाय शेना का उप्रमु किसे ने उप्त किया गया तो air marsal राकेश कुमार भदवरिया को नामियाद रखेगा राकेश कुमार भदवरिया नेक्स हमारा कि time पत्रिका की सौ सबसे प्रभावसाली लोगों की सूची में कितने भारतीओं को सामिल किया गया था तो तीन भारतीओं को सामिल किया गया है कौन-कौन है मुकेस अंबानी जो कि रिलैन इंडर्श्ट्री लिम्टेट के चेर्मैन है इसके लावा मेनका गुष्वामी वकील है फिर है अरुन धती काड़जू या भी वकील है इन दोनों की भूमिका क्या है इंपोर्टन क्यूं है इन्होंने 377 समाफ्त करने में महतपू वीडियो पर एड आये तो एड को इसकी मत क्या करें एड को पूरा देखा करिए थैंक यू फ्रेंस थैंक यू सो मच